Hello dear student, welcome back to this channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक प्यार सी स्माइल के साथ। यदि आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो ऊपर आई बटन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर आपको प्रीवियस जो लेक्चर का लिंक एज वेल एज आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, ठीक है। आप पहले उनको वॉच करना, फिर आपको जो यहाँ से समझ लगेगा, ठीक है। तो आज के इस टॉपिक के अंदर हम न्यू टॉपिक कर रहे हैं। इस लेक्चर के अंदर आपको Normal मिलेगा, Equation of normal मिलेगा और एक पॉइंट से आप कितने Normal ड्रॉ करते हैं उनका आपको प्रॉपर प्रूफ मिलेगा विद बेस्ट एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर देने वाले हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, डेफिनेशन के साथ जाते रहिए। Normal आपके पास क्या होता है, अरे मानकर चलते हैं हमारे पास कोई भी टेंजेंट प्लेन है और इस टेंजेंट टेंजेंट प्लेन के अंदर आप कोई भी एक पॉइंट पकड़ लो, यदि आपका जो Normal ऑफ the tangent होता है, ठीक है, that is known as like, आप जब भी Normal डिफाइन करने जाएंगे आपको एक टेंजेंट प्लेन लेना पड़ेगा। किसी भी टेंजेंट प्लेन के ऊपर आप कोई Normal लाइन ड्रॉ करते हैं, that normal line is known as the normal to the tangent plane कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि normal at any point P, अब किसका होगा पी पॉइंट, किसी भी surface का हो सकता है। ये एक स्ट्रेट लाइन होती है जो कि उस पॉइंट से पास करती है and perpendicular to the tangent plane at that point होती है। अब यहाँ पर देखिएगा, मान लीजिएगा कि आपके पास कोई भी एक surface दे रखा है, ये आपके पास surface है। अब इस surface के ऊपर आप एक पॉइंट पी को हाईलाइट करना चाहते हैं। अब बस इस पॉइंट के ऊपर आप कैसे Normal ड्रॉ कर सकते हैं, तो Normal जो होगा इस पॉइंट के ऊपर आज एक आपके पास लाइन रहेगी ऐसे जो कि Normal रहेगी, एक सीधी लाइन। अब सीधी लाइन को आप कैसे बोल पाएंगे कि it is a normal to the given surface, तो सबसे पहले आपको उस पॉइंट के ऊपर एक टेंजेंट प्लेन ड्रॉ करना पड़ेगा उस पॉइंट के ऊपर, और यदि ये लाइन उस टेंजेंट प्लेन जो कि सेम पॉइंट के ऊपर आप ड्रॉ करें उस टेंजेंट प्लेन के परपेंडिकुलर है, उस टेंजेंट प्लेन के Normal होगी ये लाइन, तो आप इस लाइन को बोल सकेंगे it is a normal to the given surface. तो आप बोलना surface चाहते हो लेकिन टेंजेंट प्लेन वहां पर आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, वो लाइन जो टेंजेंट प्लेन के उस पॉइंट के ऊपर Normal होगी वही लाइन को आप Normal टू the surface बोल पाएंगे। ये आपको मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, होप सो आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते सर जी, ये तो ठीक है, लेकिन आप Equation of normal कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं? यार ये इसका आर्टिकल दे रखा है कि find the equation of normal किसी भी पॉइंट के ऊपर निकालो ऑफ the ellipsoid. Sir जी यहाँ पर बहुत कुछ लिख रखा है, आप समझाओ प्यार से हमें, ठीक है। तो चलिए प्यार से समझाते हैं। अब देखते हैं कि आप मान लीजिए आपके पास कोई भी एक surface है ऐसे, ठीक है, रफ सा, और यहाँ पर मैंने एक पॉइंट के ऊपर एक टेंजेंट प्लेन ड्रॉ कर लिया, जी हमारे पास टेंजेंट प्लेन है। इसी पॉइंट के ऊपर हम यहाँ पर Normal ड्रॉ करना चाहते हैं, ठीक है, ये वाला, तो आप इस Normal की इक्वेशन निकालना चाहते हैं, ये हमारा मेन काम रहेगा, ठीक है, it is done. तो सबसे पहले मान लो कि आपके पास इक्वेशन ऑफ ellipsoid है, हम यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। Rough idea, x over a square आपको दे रखा होगा, y square over b square आपको दे रखा और plus z square over c square over is equal to one. आप किसी पॉइंट पी को यहाँ पर आप डिफाइन कर लो कि मैंने लेट करा कि पी मेरे पास एक पॉइंट है x one y one z one. आप उस P point के ऊपर Normal चेक करना चाहते हो तो मैंने बोला था कि पहले उस P point के ऊपर आपको इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बनानी पड़ेगी, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन आप कैसे बनाते हो जी, आप एक्स स्क्वायर को x इंटू एक्स वन से रिप्लेस कर दोगे, वाई स्क्वायर को y इंटू वाई से, वाई वन से, जेड स्क्वायर को आप z इंटू जेड वन से रिप्लेस कर देना। तो जैसे आप रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, we will get कि हमारे पास जो एक इक्वेशन आ जाएगी डियर स्टूडेंट्स, इक्वेशन ऑफ आपके पास tangent प्लेन आ जाएगी कहाँ पर आपके पास at the point x one comma y one comma z one के ऊपर आ जाएगी, which is equal to x into x one over a square आ जाएगा, y into y one over b square आ जाएगा और आपके पास z into z one over c square आ जाएगा, इज इक्वल टू आपके पास वन है। तो इस इक्वेशन को आप इक्वेशन ऑफ प्लेन बोल सकते हैं। थोड़ा सा और बढ़िया से देखेंगे तो ये आपको x one over a square, ये आपको एक कांस्टेंट मिलेगा, साथ में एक्स लगा हुआ है, वाई वन ओवर आपको बी स्क्वायर मिल रहा है, साथ में आपका वाई लग रहा है, यहाँ पर आपको z one over c square दिखेगा, साथ में जेड लग रहा है, is equal to one. Dear student, you can compare this one with L x, आप इसको एम वाई प्लस आप इसको N Z is equal to P के साथ कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जब भी कोई Equation of normal आप प्लेन बनाते हैं तो राजे आपके पास ये जो है ना एल होता है, एम होता है, एन होता है, जो आपके पास डायरेक्शन रेशियोज होते हैं, L M N are the आपके पास क्या होते हैं, डी रेशियोज होते हैं, किसके राजे, of the normal, of the normal to the plane, of the normal to the plane. तो ये आपके Normal के डायरेक्शन रेशियोज होते हैं। अब इसका मतलब आप भी Equation of normal ही ड्रॉ करना चाहते हो और ये जो एल एम एन वो भी आपके पास direction ratio of the normal to the plane होते हैं, तो इसका मतलब आपका Normal हो सकता है भी कि वो या तो सेम जे वाला Normal जिसकी ये बात कर रखे, या फिर आपका Normal जो भी रहेगा वो इसके पैरेलल रहेगा। I am going to repeat here कि आपका Normal ये जो आप जे वाला बनाना चाहते हैं पॉइंट पी के ऊपर वो वाला Normal और जो प्लेन का Normal होता है वो दोनों राज्य सेम भी हो सकते हैं, या फिर प्लेन का Normal यदि आपने कहीं और ड्रॉ कर रखा कोई बात नहीं, लेकिन दो Normal जो रहेंगे वो पैरेलल रहेंगे, तो दोनों के डी रेशियोज आप सेम यूज कर पाएंगे। हमारे पास अभी L M N direction ratio यदि इसके है तो यार इस वाले Normal के डायरेक्शन रेशियो भी आपको यहाँ पर क्या मिलेंगे, एल एम कॉमा एन मिलेंगे, ये आपके पास है। यदि अभी आप चाहते क्या हो, we want to just find the equation of the normal, हम Normal की इक्वेशन फाइंड आउट करना चाहते हैं। यार वेरी सिंपल, अभी आपको Normal जो लाइन एक स्ट्रेट लाइन उसके डी रेशियोज आपको पता चल चुके हैं और ये भी पता है कि वो पी पॉइंट से पास करेगी, लाइक पी पॉइंट के ऊपर, पी पॉइंट उसके ऊपर लाई करेगा। तो आप वन पॉइंट फॉर्म के साथ किसी भी equation of line find out कर सकते हैं। मैं आपको बचपन के दिन याद करवा रहा हूँ। तो आपके पास equation of a line which passes through a point x one y one z one and having d ratios आपके पास, एंड हैविंग आपके पास जो डी रेशियोज आ रहे हैं वो मानकर चलते हैं हमारे पास एल एम और एन है। तो क्या हमारे पास इक्वेशन होती है, एक्स माइनस राजी एक्स वन ओवर एल होता है, y minus y one over आपका एम होता है, z minus z one over आपका एन होता है। This is the equation of a normal, जो हमारे पास रिक्वायर्ड Equation of normal आ जाएगी। जरा रुकना, अभी तो आपका जो एल एम एन ये तो आपका सिंपल वाला आर्टिकल हो गया, लेकिन हमारे केस के अंदर डियर जो आपका एल है ना वो एक्चुअल के अंदर आप जब इसको कंपेयर करेंगे, ये आपकी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आई थी एक्चुअल के अंदर जे वाली, आप इसको इससे कंपेयर करेंगे तो you will get कि एल आपका x one over a square है, एम आपका y one over b square और जेड आपका क्या है जी, एन आपका क्या है z one over c square. तो हमारे केस के अंदर जो इक्वेशन राजी आप लिखोगे किसी भी Normal की Equation of normal आपका एट the point जो हमें जी मिल रहे हैं कौन सा, x one comma y one comma z one to the given surface आपको मिलेगा x minus x one over आपका यहाँ पर x one over a square आ जाएगा, यहाँ से आपको y माइनस वाई वन मिलेगा, नीचे आपका y one over b square आ जाएगा, यहाँ पर आपको z minus z one over आपका नीचे z one over c square आ जाएगा इज इक्वल टू वन। ये जो आपका x one over a square था, y one over b square था और z one over c square, ये आपके पास क्या था, direction ratios of the normal. तो यहाँ से हमने Equation of normal बना दी। तो मैंने देखो आपको प्रीवियस लेक्चर की तरह, जैसे कि आपने यार इतना भी अब तक हमने काम कर रखा है यार, इस थ्री डिमेंशनल के टॉपिक आते प्लस टू के अंदर भी करे थे, वी एस की लोअर क्लासेस के अंदर भी करे थे, तो उन सभी एक्सपीरियंस से हमने इसको खुद से करा। एक बार मैच कर लेते हैं जो आपकी बुक के अंदर आर्टिकल दे रखा है, वहां पर भी क्या रखा है इन्होंने, ये पॉइंट ले लिया, ठीक है, यहाँ से इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आके ये इन्होंने डायरेक्शन नंबर्स लिख रखे हैं नॉर्मल के, ठीक है। तो फाइनल आपके पास ये वाली इक्वेशन हमारे पास डिटो कॉपी यहाँ से बन जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है, इधर आपका जेड वन आएगा नीचे, ठीक है, ये वाला हो गया। एक बार मैच कर लो, क्या सेम है? हाँ बिल्कुल सेम है हमारा हंड्रेड परसेंट, ये हो गया। अब इसी को ऊपर है ना इन्होंने थोड़ा सा यहाँ पर अजय कुछ अलग से करने की कोशिश करके टैलेंट वो मैं यहाँ पर आपको डिस्कस नहीं करता हूँ जी, इसको डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, इसको आप छोड़ दो मिनट के लिए, ठीक है। यदि जरूरत होगी तो मैं आपको समझा दूंगा, कोई कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक है। इन्होंने बस फॉर्मेशन को चेंज कर रखा है, कोई दिक्कत नहीं। आपकी जो Equation of normal ellipse है उसको इन्होंने एफ ऑफ एक्स में लिख रखा है, जहाँ पर पार्शियल फ्रैक्शन लगा रखी है। इस टॉपिक को अभी के लिए हम स्किप कर लेते हैं, दोनों कोनो दिक्कत नहीं, ठीक है, ये सिंपल है, छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम यहाँ पर क्रॉली के पास आते हैं। ये क्रॉली बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास। क्या क्रॉली ये कहती है हमारे पास, इसके अंदर डियर आपको क्या दे रखा है, इसके अंदर हमें क्या करना होता है, we want to find the equation of the normal in actual direction cosine. अरे वाह, इसके अंदर इतना बड़ा आपको यहाँ पर ये दे रखा है, क्या करोगे आप, कैसे करोगे ना, मतलब क्या कहें आप, find the equation of normal in actual direction cosine form के अंदर आपने बताने की, एक्चुअल डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म के अंदर आप इनको बताने की कोशिश करेंगे। अभी तक जो हमने बात करा वो डायरेक्शन रेशियो की फॉर्म में करा, अभी तक जो हमने करा वो डायरेक्शन रेशियोज थे राजे नीचे वाले, ये डायरेक्शन नंबर्स थे, लेकिन जहां पर वो चाहता है कि आपको एक्चुअल के अंदर क्या मिलना चाहिए आपको एक्चुअल के अंदर, मैं जस्ट आपको दिखाता हूँ, एक मिनट दिखाना। इस आर्टिकल के अंदर इन्होंने थोड़ी सी प्रीवियस नॉलेज का आपको मैं टच देना चाहता हूँ। यदि आप वो डायरेक्शन कोसाइन की बात कर रखा है, ठीक है। अभी डियर आप सोचो कि यदि आपके पास x one over a square है, कॉमा आपके पास y one over b square है और आपका z one over c square आपके पास डी रेशियोज है, तो हम डी रेशियो से डी कोसाइन में कैसे जाते थे, how we find direction cosine. तो आपको क्या करना पड़ता था कि मैं आपको थोड़ा और सिंपल वे में समझाता हूँ। यदि आपके पास ए बी और सी आपके पास मान लो कि डी रेशियोज होते थे, तो आप क्या कर लेते थे, आप इनका लाइक अंडर रूट निकालते थे, लाइक ये वाला ए स्क्वायर बी स्क्वायर और आप सी स्क्वायर निकाल देते थे। आप हर एक नंबर को इनसे डिवाइड कर दो तो आपका ए ओवर अंडर रूट ऑफ जो ए स्क्वायर आता था, बी स्क्वायर आता था, सी स्क्वायर आता था, और उसके बाद कॉमा आपके पास b over under root of आ रहा है ए स्क्वायर आ गया, बी स्क्वायर आ गया, सी स्क्वायर आ गया, कॉमा सी ओवर आपका under root of a square आ गया, बी स्क्वायर आ गया, सी स्क्वायर आ गया। तो these are known as the direction cosine आपके पास होते थे। तो हमारे केस के अंदर भी आप सेम टू सेम कर सकते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा डियर्स, आप पहले इसको निकालो कि आप जब ये एक्स वन ओवर ए का स्क्वायर आपके पास आ जाएगा, इसका स्क्वायर करना है, y one over b square का स्क्वायर करना आपने, ये जो आपको ना ये ऊपर मिल रहे हैं ये वाले नंबर, इसका z one over c जो स्क्वायर इसका आप स्क्वायर करोगे तो you will get this kind of thing कि आपको एक्स वन का स्क्वायर ओवर ए की पावर फोर मिल रहा होगा, वाई वन का स्क्वायर ओवर बी की पावर फोर मिल रहा होगा, आपको जेड वन का स्क्वायर ओवर सी की पावर फोर मिल रहा होगा, ये आपके पास आ गया। अब अपने हर एक नंबर को इससे डिवाइड करना, तो आप इससे डिवाइड करेंगे तो यार वहां पर हर एक नंबर को डिवाइड करना तो यार बहुत ही अजीब सा लगेगा लिखने के अंदर, तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अब सिंप्लीफाई कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। अब सिंप्लीफाई कैसे कर लेते हैं, आप यहाँ पर इन्होंने ना हमें थोड़ी सी हेल्प कर रखी है, जैसे कि प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने काम करा था। मान लीजिए ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन है, ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन होती है, जो वन हमारा राइट में था हमने उसको राजे लेफ्ट के अंदर लिख दिया है। This is the equation of the tangent plane. अब आप क्या करो, एक जो सेंटर ऑफ एलिप्सॉइड हमारे पास होता है, लाइक यदि आपका एलिप्सॉइड है, यहाँ पर इसका सेंटर है और ये आपके पास टेंजेंट प्लेन है, तो आप क्या करो, इस सेंटर से इस प्लेन की डिस्टेंस निकालो, इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप कह सकते हो कि ये जो आपका सेंटर आ गया उस सेंटर से आप इस टेंजेंट की परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पर ढूंढने की कोशिश करो, that is P. अब कैसे आप दिखा, आप किसी भी पॉइंट, यदि आपका जीरो जीरो आता है जी तो हमारा सेंटर जीरो जीरो पर है, तो आप किसी भी पॉइंट से किसी प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैसे निकालते थे यार, फिर क्या भूल चुके हो, इसलिए मैं बोलता हूँ कि प्रीवियस लेक्चर देख कर आया करो, प्रीवियस लेक्चर आप देखे होंगे तो आपको याद आ जाएगा, अदरवाइज मैं आपको फिर से जा करवाता हूँ। आपके पास कोई भी प्लेन यदि ए एक्स है, बी वाई है, C of Z plus D is equal to zero है, और आपके पास कोई पॉइंट एक्स वन है, वाई वन है और जेड वन, आप इस पॉइंट की इस प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड आउट करना चाहते हो तो आप कैसे करोगे राजेश, यहाँ पर आपने जस्ट एक्स की वैल्यू को एक्स वन पुट करना होता है, वाई की वैल्यू को वाई वन पुट करना होता है, जेड की वैल्यू को जेड वन और डी आपका एज it आएगा, और इसको आपने डिवाइड करना होता है अंडर रूट ऑफ जो आप, आपका जो प्लेन के कॉफिशिएंट आ रहे हैं उनके स्क्वायर के सम के साथ आपने डिवाइड करना होता है, you will get the perpendicular distance of this point from the plane. तो डियर हमारे केस के अंदर भी आपने सेम टू सेम यहाँ पर कॉपी करने की जो आपका x into x one over आपके पास ए स्क्वायर आ रहा है, y into y one over आपका बी स्क्वायर आ रहा है, z into z one over c square आ रहा है और माइनस का वन is equal to zero, ये आपके पास इक्वेशन ऑफ प्लेन है। और आपने जीरो कॉमा जीरो कॉमा की इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, और हम लेट करके चलते हैं कि जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस वो हमारे पास स्मॉल पी से हम डोनेट कर रहे हैं। अब जैसे अब यहाँ पर एक्स को वाई को जीरो जीरो पुट करेंगे तो आपका zero plus zero plus zero और माइनस का वन आ जाएगा। नीचे आपने एक्स को छोड़ दो, जैसे आप एक्स को छोड़ेंगे तो आपको यहाँ पर एक्स वन ओवर ए का स्क्वायर मिलेगा, तो जैसे आप उसका स्क्वायर करेंगे नीचे तो आपका x one square over a की पावर फोर आ जाएगी, वाई वन का स्क्वायर बी की पावर फोर आ जाएगी और जेड वन का स्क्वायर आपके पास राजेश सी की पावर फोर आ जाएगी। ऊपर मॉडल लगा होता है इसलिए आपका वो नेगेटिव हट जाएगा, तो आपके पास अंडर रूट ऑफ this thing आपको राजेश मिलेगी एक्स वन का स्क्वायर ओवर आप ए की power four, y one square over आपको यहाँ पर बी की पावर फोर और जेड वन स्क्वायर ओवर आपको सी की पावर फोर। तो ये आपका पी है और ये आपका नीचे, तो इसको यार आप ऊपर ले जाओ, इसको आप नीचे लेके जाओ, you will get कि हमारे पास जो अंडर रूट आएगा एक्स वन की स्क्वायर ओवर ए की पावर फोर, वाई वन का स्क्वायर ओवर बी की पावर फोर और जेड वन का स्क्वायर ओवर सी की power, that will be is equal to one over P आपके पास आ जाएगा।
अभी हमारे केस के अंदर जी जब मैंने आपसे बात करी थी कि यार हमें डिवाइड करना होता है किसी नंबर के साथ, तो आप यहाँ पर इस नंबर से डिवाइड करते हैं। तो एक्चुअल के अंदर अभी ये नंबर आपके पास किसके इक्वल आ रहा है जी, जो अंडर वाला जो नंबर आपका वन ओवर पी आ चुका है। और कोई बच्चा पूछे सर जी पी क्या होता है, सर जी पी क्या होता है, तो मैं आपको बोलूंगा कि यार पी आपका क्या होता है, जो भी आपको एलिप्सॉइड दे होगा उसके सेंटर से उस टेंजेंट प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहेगी। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, जहां पर जो P आपके पास होता है, जो भी आपको एलिप्सॉइड, जो भी आपको conicoid दिया होता होगा, उस conicoid के सेंटर से आपके टेंजेंट प्लेन की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगी that is noted by P। तो ये आपका इसके इक्वल आता है। अभी हमारे केस के अंदर हम क्या करना चाहते हैं, हम पूरे आर्टिकल को एक्चुअल डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। तो अब तक आपने क्या करना है, ये जो आपके पास आंसर आ गया था, ये वाला x one over a one square था, आप इसको वन ओवर पी से डिवाइड करेंगे। एक्चुअल के अंदर आपने डिवाइड इससे करना होता है, लेकिन it is equal to one over P। तो ये आपके पास डायरेक्शन कोसाइन बन रहे हैं यहाँ पर, डायरेक्शन कोसाइंस, ठीक है। आपका y one over b square था, इसको भी आप वन ओवर पी से करेंगे। आपका z one over c square था, इसको भी आप वन ओवर पी से करेंगे। तो राजी यहाँ पर जो पी आपका ऊपर न्यूमिनेटर में चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो जो बिल से कि आपका p into x one over a square आ जाएगा, आपका p into y one over यहाँ पर बी स्क्वायर आ जाएगा, आपका p into z one over c c square आ जाएगा। तो this is the direction cosines है आपके पास। तो अभी आप Equation of normal यदि लिखना चाहते हो इन डायरेक्शन कोसाइन फॉर्म के अंदर, और वो वाला जो नॉर्मल जो x one y one z one से पास करता था, तो राजी उसकी इक्वेशन क्या आएगी, वन पॉइंट फॉर्म के साथ x माइनस एक्स वन आ जाएगा, y माइनस वाई वन आ जाएगा, z माइनस जेड वन आ जाएगा। लेकिन नीचे उसके पास क्या आ गया, इक्वेशन ऑफ प्लेन जब आप लिखेंगे नीचे राजे वहां पर ये Equation of normal की बात करेंगे, नीचे आपके ये डायरेक्शन कोसाइन आप लिखोगे, p into x one over a square आ जाएगा आपके पास, यहाँ पर p into y one over b square आ जाएगा, यहाँ पर आपका p into z one over c square आ जाएगा। So this is a equation of a normal to the given surface in किस फॉर्म के अंदर आ रहे हैं जी, ये आपके एक्चुअल डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में आ रहे हैं, जहां पर आप p की बात करोगे और p आपके पास क्या होता है, सेंटर ऑफ the ellipsoid से डिस्टेंस होती है किसकी राजे, टेंजेंट प्लेन की। तो ये आपका आर्टिकल मैंने यहाँ पर आपको करवा दिया। पूरे के पूरे जो लिंक थे वो मैंने सब कुछ यहाँ पर आपको बताने की कोशिश कर रखी है। और यदि आप अभी इसको आप बुक के अंदर से पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि इन्होंने कैसे कर रखा है। हम टू दी पॉइंट पर आते हैं, डायरेक्ट हमारे पास ये आंसर इसका आपको देखने को मिलेगा। आप बुक से भी देख सकते हो और आप जो मैंने अभी आपको स्क्रीन के ऊपर करवा रखा है, आप उस वीडियो को थोड़ा सा पीछे जाकर एक बार बैक कर कर, एक बार पॉज कर कर, एक बार पानी का घुट पीकर फिर से देखेंगे ध्यान से, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हम चीज़ों को एक दूसरे से लिंक करने की कोशिश करें। तो जी एवरी टाइम न्यू थिंग आप यदि करोगे तो यार कितना हमारा छोटू सा माइंड कितनी इतनी चीज़ों को कैसे जा रखेगा। तो just try to find some link जो आप पहले कर चुके हो और जो अभी आप कर रहे हो, क्या उनके अंदर कुछ लिंकेज हो सकती है? यदि हो सकती है तो try to find that link. आप जब उस लिंक रूट को पकड़ लोगे तो यार आपको किसी की गाइडेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद से वहां पर करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। इतना हमने काम करा।
तो ये वाला आर्टिकल हमारा यहाँ से हो जाएगा डन। अभी एक और आर्टिकल हमारे पास बचता है इस लेक्चर के अंदर, हम वो भी आपको प्रोवाइड करवाने वाले हैं and that is a very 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 important लग रहा है, लग रहा है ना जी, it is very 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 important, 50% important है। देखो कितना सिंपल है। यहाँ पर आपको जो जनरल नॉलेज के लिए भी पूछ सकते हैं कि number of normal from a given point to an ellipsoid. अरे वाह जी वाह, वो बोल रहा है कि आपके पास कोई भी एलिप्सॉइड है, आपको एक पॉइंट दिया जाएगा स्पेस के अंदर से, आप उस पॉइंट से आप गिवन एलिप्सॉइड के ऊपर कितने Normal ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर निकल कर आएगा कि आप सिक्स Normal ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन वो आपको यहाँ पर प्रूव करना पड़ेगा। कैसे पता चलेगा सर जी कि सिक्स आएंगे, फोर आएंगे या बहुत सारे आएंगे। हाँ, टेंजेंट प्लेन तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन टेंजेंट प्लेन तो आप ना एलिप्सॉइड के ऊपर पॉइंट लेते हैं, ये हम पॉइंट बाहर ले रहे हैं और उस बाहर वाले पॉइंट से हम यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, बाहर वाले पॉइंट से हम ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा एक पॉइंट यहाँ पर, तो यदि आप एक पॉइंट को पकड़ लेंगे, जैसे ये आपका एलिप्सॉइड आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप कोई टेंजेंट प्लेन लेट करोगे, ठीक है। अब है ना यहाँ पर एक्चुअल के अंदर एक पॉइंट आपको दे रखा होगा, उसी पॉइंट से आपने वही पॉइंट से इसके ऊपर Normal होना चाहिए। यदि और कोई आप प्लेन ले रहे हैं उसी पॉइंट से आपका इसके ऊपर Normal आपने ड्रॉ करना, तो ऐसे आपके पास टोटल कितने normals आप ड्रॉ कर सकते हो from a given point alpha beta और गामा से, ये हमारा मेन क्वेश्चन आता है। तो सर जी कैसे करेंगे, सिंपल यार, हम पहले इक्वेशन के पास चलेंगे, ठीक है। इक्वेशन ऑफ हमें ये ढूंढनी पड़ेगी। चलो स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा आप प्रीवियस नॉलेज के साथ जा सकते हो। अभी हमें पता है कि उन्होंने एलिप्सॉइड की बात नहीं कर रखी, लेकिन हम सभी को पता है कि जो इक्वेशन ऑफ एलिप्सॉइड होती है वो हमारे पास जे वाली होती है, x square over a square plus y square over b square plus z square over c square equal to one. This is an equation number one. अभी हम यहाँ पर लेट कर लेते हैं कि हमारा जो भी Normal आ रहा है अल्फा बीटा गामा से, और वो हम टेंजेंट प्लेन के ऊपर, वो हम surface के ऊपर एलिप्सॉइड के ऊपर लेना चाहते हैं, किसी point x one y one और जेड वन के ऊपर हम Normal ड्रॉ करना चाहते हैं, तो ये हम यहाँ पर करेंगे। तो हमने equation of normal at the point x one y one z one, जैसे कि अभी मैंने आपको पिछले दो आर्टिकल के अंदर बताया था कि x minus x one, y minus y one, z minus z one आ जाएगा। नीचे आपका मेन जो हम Normal डायरेक्शन रेशियो के अंदर कर रहे हैं, हम डायरेक्शन को साइन के अंदर नहीं सिंपली करें, वाई वन ओवर बी स्क्वायर आ गया, z one over c square. So it is the equation of the normal आपके पास राजे अभी आ चुकी है। अब देखो जब आप Normal की बात करेंगे, हम भी हमने इस Normal की इक्वेशन ड्रॉ करी थी, कैसे हमने करी थी कि राजे इसके डायरेक्शन रेशियोज हमें पता चल गए थे, इसके डायरेक्शन रेशियो हमारे पास x one over a square आते थे, y one over b square आ रहे थे और z one over c square आ रहे थे, और एक पॉइंट हमने x one y one z one को पकड़ा था। लेकिन अब की बार जो Normal हमारा हमें ये भी प्रोवाइड है कि ये अल्फा बीटा गामा से पास करा, तो यार हमारा अल्फा बीटा गामा इस Normal को सेटिस्फाई करेगा। तो आपने डियर स्टूडेंट्स क्या करना है, आपने एक लाइन लिखनी है कि ये जो आपका Equation of normal अभी हमने प्लॉट करी है, हमने बनाई रहा जी, ये Normal हमारा अल्फा बीटा गामा से पास करेगा। तो आपने एक्स वाई जेड को अल्फा बीटा गामा पुट कर देना है इस अबव वाले इक्वेशन के अंदर। तो जैसे गाइस आप यहाँ पर पुट करेंगे, आपका ऊपर अल्फा आ गया, बीटा आ गया, गामा आ गया, और इसका जो आंसर है जी रेशो है, तो जी एक रेशो आ रही है और तीनों रेशोज आपके पास सेम आ रही है, तो यार कोई ना कोई तो आंसर आएगा इसका, तो उस आंसर को आप कुछ भी लेट कर सकते हो। तो हमने मानकर चलते हैं कि वो पैरामीटर को हमने लैम्डा लेट करा कि इन तीनों की जो रेशो हमारे पास आ रही है कॉमन वाली वो is equal to some lambda के इक्वल हमने यहाँ पर मार्क कर दिया। अब डियर दिमाग लगाना, अब एक्चुअल के अंदर आप कैसे इस चीज को देख सकते हो वो चीज मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। यार आपको दूर का सोचना होता है। एक्चुअल के अंदर हमें ना यहाँ पर x one y one z one निकालना है। यदि आपके पास x one y one z one सिर्फ एक ही वैल्यू आ रही है तो इसका मतलब तो सिर्फ आप एक Normal ड्रॉ कर सकते हैं। यदि आपके पास x one y one z one की वैल्यू दो आ रही है तो फिर इसका मतलब वो दो हो सकते हैं। तो आपको एक्चुअल के अंदर फुट ऑफ परपेंडिकुलर देखना है यार कितने पॉइंट के ऊपर आप सेम पॉइंट से Normal ड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ से पूरे का पूरा सम आपका डाइवर्ट करेगा, that is towards the x one y one z one. तो आपको किस चीज को प्रायोरिटी देनी है, आपको किस चीज़ को प्रायोरिटी देनी है कि आपने वीडियो को बिना स्किप करे फुल देखना होता है, तभी सारी चीज़ें समझ में आएगी और एट the end आप एक प्यारी सी स्माइल के साथ इसको क्लोज करोगे, ठीक है। यहाँ पर देखना, तो जैसे ही आपने यहाँ पर अल्फा बीटा गामा लिखा कि ये इसको पास करेगा तो यार उसका नेक्स्ट वाला सजी स्टेप कैसे समझ में आएगा, तो मैंने बता दिया कि हमारा target x one y one z one है। तो अब यहाँ पर क्या करोगे आप इस एक एक को उठाएंगे और एक एक को यहाँ से इक्वेट करेंगे। तो हम एक वाले को उठाकर मैं आपको इक्वेट करके दिखाता हूँ। वहां से आपने एक्स वन की वैल्यू निकालनी है और फिर नेक्स्ट वाले के अंदर से आपने वाई वन की वैल्यू निकालनी है। तो हम किसी एक को उठा लेते हैं, ठीक है। अभी हमारे पास जो पहली वाला था, लाइक हमारे पास ऐसा था अल्फा यहाँ पर अल्फा माइनस एक्स वन था, नीचे हमारे पास एक्स वन का ओवर ए स्क्वायर था, is equal to हमारे पास ये बीटा माइनस वाई वन था, नीचे हमारे पास y one over b square था, is equal to हमारे पास गामा माइनस जेड वन था, नीचे हमारे पास z one over c square था, और these all are is equal to lambda. तो आप पहले वाले को जब लैम्डा के इक्वल रखेंगे तो आपको अल्फा माइनस एक्स वन और यहाँ पर lambda into x one over आपको ए स्क्वायर देखने को मिल जाएगा। एक्स वन को दूसरी तरफ ले जाना तो जहां पर x one plus lambda into x one over a square आ जाएगा, जहां से आपका एक्स वन कॉमन आ जाएगा, because हमारी जो मेन जहां पर फोकस है पूरा ये एक्स वन के ऊपर है। हम घूम घुमा कर कहीं पर भी चले जाएं लेकिन एक्स वन को आपको पकड़ कर रखना यार, उससे हमारी पूरी मतलब प्यार है, उसके लगा है हमारा, ठीक है, उसको छोड़ना नहीं। एक्स वन कॉमन निकाल लेना तो लैम्डा ओवर आपको ए स्क्वायर देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर आपका जहाँ पर अल्फा है, ठीक है, और इधर आपका एक्स वन है, तो यहाँ पर आप थोड़ा एलसीएम उलसीएम ले सकते हो, तो आपके पास आएगा ए स्क्वायर आ जाएगा प्लस आपका लैम्डा आ जाएगा, नीचे आपको ए स्क्वायर मिलेगा। तो यहाँ से आपको आराम से एक्स वन की वैल्यू मिल जाएगी, तो एक्स वन आपका आ जाएगा, यहाँ पर अल्फा है, ए स्क्वायर ऊपर चला गया, नीचे आपका ए स्क्वायर प्लस यहाँ पर आपको लैम्डा देखने को मिलेगा। It is an equation of x one, तो ये आपको एक्स वन पॉइंट मिल गया। तो सिमिलरली मैं आपको यदि दूसरे की वैल्यू दिखाऊँ तो आपको सिमिलरली वाई वन आ जाएगा, यहाँ पर आपका बीटा चल रहा है और उसका वहाँ पर बी स्क्वायर आ जाएगा, नीचे उसके पास बी स्क्वायर प्लस लैम्डा आपके पास आएगा, और तीसरा आपका जो जेड वन आएगा जी ऑन the same आपका क्या चल रहा था, अल्फा बीटा गामा आया था ना, तो गामा आ जाएगा और यहाँ पर आपका सी स्क्वायर आ जाएगा, नीचे आपके पास सी स्क्वायर प्लस लैम्डा आ जाएगा। तो ये तीन वैल्यूज आपको वन बाय वन देखने को मिलेगी। मैं एक बार आपको यहाँ पर भी दिखा देता हूँ सब कुछ आपका। देखो जी ए आपका जे आ गया, और फिर मैंने यहाँ पर b square beta और बी स्क्वायर लैम्डा की बात कर रखी थी, वाई वन भी मेरा सेम है, लेकिन आपने तीनों को अलग अलग से सॉल्व कर लेना।
तो तीसरा आपका सी स्क्वायर गामा ओवर आपका सी स्क्वायर, यहाँ पर है जी इन्होंने गड़बड़ कर दी, यहाँ पर आपका लैम्डा आना होता है, लैम्डा। तो ये मिस्टेक हल्की हल्की आपकी बुक के अंदर आपको देखने को मिलेगी, लेकिन हम यहाँ पर करेंगे मिस्टेक, लेकिन इतनी छोटी मिस्टेक नहीं करेंगे, बड़ी वाली करेंगे, थोड़ा यार मतलब स्टैंडर्ड की मिस्टेक कर सकते हैं, लेकिन छोटी छोटी सिली मिस्टेक से हम नहीं बचना। तो आपने X one Y one Z one को निकाल लिया, ये X one Y one Z one क्या है, ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर है, किसका, Normal का। जितने फुट ऑफ परपेंडिकुलर होंगे, आप एक पॉइंट को पकड़ रहे हो, इसका एक ही फुट ऑफ परपेंडिकुलर है इस वाले के, तो आप इसी से कोई और लाइन ड्रॉ करते हो उसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर, तो आपके पास टोटल कितने फुट ऑफ परपेंडिकुलर आ रहे हैं ऑन the ellipsoid, जितने होंगे उतने ही normals आपके पास होंगे। कहाँ से, fix point alpha beta gamma से हम बात करेंगे, ठीक है। तो अभी हमारा X one Y one Z one आ गया। अब दूसरी चीज क्या होगी, सर जी आगे कैसे चले, सर जी समझ नहीं लग रहा, हम फंस चुके हैं, हम स्टक हो चुके हैं। अरे बेटा आपको X one Y one Z one मिल गया, अभी दिमाग के ऊपर जोर दो, अभी दिमाग के ऊपर जोर दो। जब आप इस प्लेन की बात कर रखी, यदि आपका ये अल्फा बीटा गामा है, यदि आपके पास ये अल्फा बीटा गामा है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ से शो कर देता हूँ, मान लो यही थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं बढ़िया से, ठीक है। नेक्स्ट वाला कैसे आएगा राजे, बुक के अंदर जाने से पहले दिमाग के ऊपर जोर दो। अभी आपका अल्फा बीटा गामा से जब आप Normal ड्रॉ कर रहे हो, तो मान लो हमने यहाँ पर एक्स वन वाई वन और जेड वन के ऊपर Normal ड्रॉ कर, अरे sir ji X one Y one Z one तो ये तो वो पॉइंट है, ये तो ellipse के ऊपर भी लाई करेगा। हाँ माइंड में आ गया ना, तो ellipse के अंदर इसको पुट कर दो। खाली आप, आपको ये काम करना है कि सिंस हमारे पास जो X one Y one is the foot of perpendicular है, तो ये आपका क्या करेगा, लाइज करेगा ऑन गिवन एलिप्सॉइड, ऑफ जो भी आपका गिवन एलिप्सॉइड होगा ना जी, उसके ऊपर ये लाई करेगा। और एलिप्सॉइड हमें दे रखा है X square over A square plus Y square over C square plus C, उसके ऊपर अब लाई करेगा। तो देयरफॉर आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर होगा डियर, आपके पास वाई वन का स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर होगा, प्लस आपका जेड वन का square over C square is equal to one होगा। तो खाली आपने ये वैल्यू पुट कर देनी है। इतना करने के बाद आपको एक्स वन की जो अभी आप वैल्यू लिख रहे हैं वो वैल्यू यहाँ पर पुट करनी पड़ेगी बहुत ही ध्यान से। तो यहाँ पर आपका वन ओवर ए स्क्वायर साइड में रख लेते हैं। यहाँ पर आपके पास जब आप एक्स वन का स्क्वायर करेंगे ना, तो एक्चुअल के अंदर ये ए स्क्वायर था आपके पास, मैं दिखाता हूँ आपके पास क्या था, ए स्क्वायर नहीं, हाँ ए स्क्वायर था और साथ में आपको अल्फा था, नीचे आपका ए स्क्वायर प्लस लैम्डा था। ये आपका एक्स वन की वैल्यू हो, तो ये आपका इसका स्क्वायर हो रहा अभी। यहाँ पर वन ओवर बी स्क्वायर आ जाएगा। वाई की, वाई वन की वैल्यू मैंने आपको ऊपर क्या दिखाई थी, वाई वन की वैल्यू आपको बीटा इंटू बी स्क्वायर मिल रहा था। आपको क्या मिल रहा था, beta into B square over आपके पास बी स्क्वायर प्लस लैम्डा था। तो इस वाई वन का भी स्क्वायर करना है, वन ओवर सी स्क्वायर आपके पास है। यहाँ पर ये वन ओवर सी स्क्वायर मैं इसकी बात कर रहा हूँ, वन ओवर सी स्क्वायर हो, साथ में जेड वन की वैल्यू आपके पास क्या थी, आपके पास गामा था राजे, गामा को कैसे लिखते हैं, आ, गामा को हम ऐसे लिख लेते हैं, इंटू आपका सी स्क्वायर था और नीचे आपके पास सी स्क्वायर प्लस लैम्डा था, आपके पास ये आ गया और इज इक्वल टू आपको वन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपके पास ये सब चीज़ें आ गई। अब जाए यहाँ पर क्या होगा, इसका भी स्क्वायर है ना, इसका स्क्वायर है, तो यहाँ पर आपका जब आप स्क्वायर ओपन करेंगे तो ऊपर आपका ए की पावर फोर आ जाएगी, यहाँ पर ए की पावर फोर और साथ में आपका यहाँ पर आ जाएगा अल्फा स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर ए की पावर फोर, नीचे आपका ए स्क्वायर, नीचे आपको ए स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको बीटा स्क्वायर मिल जाएगा, बी की पावर आपको फोर मिल जाएगी, नीचे आपको बी स्क्वायर मिल जाएगा, नीचे आपको बी स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर मिल जाएगा और नेक्स्ट वाले के अंदर आपको यहाँ पर गामा का स्क्वायर आ जाएगा, सी की पावर फोर आएगी, सी की पावर टू आ जाएगी, सी स्क्वायर प्लस लैम्डा का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वन। तो डियर स्टूडेंट यहाँ से ए स्क्वायर आप एक कैंसिल कर देंगे तो स्क्वायर आ जाएगा, बी स्क्वायर कैंसिल हो गया, स्क्वायर आ गया, सी स्क्वायर कैंसिल करेंगे तो आपको सी स्क्वायर मिलेगा। यहाँ पर जब आप एलसीएम लेंगे तो इसका थोड़ा एलसीएम ले लेना। अब एलसीएम कैसे लेंगे, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो पहली वाली क्वेश्चन के अंदर आपको अल्फा स्क्वायर और ए स्क्वायर मिल रहा है, इसके नीचे आपको ए वाला फैक्टर मिल गया, लेकिन ये दो फैक्टर मिसिंग है, तो यहाँ पर ये दो फैक्टर आ जाएंगे, बी स्क्वायर लैम्डा का स्क्वायर और सी स्क्वायर प्लस लैम्डा का आपके पास स्क्वायर आ जाएगा नीचे, ये हो गया। फिर सेकंड आप प्लस लगाओगे, इधर आपको मिल रहा है beta square into B square और इसके नीचे बी वाला तो आपको उसको छोड़ दो, ये दो आ जाएंगे, ए स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर और सी स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर आ जाएगा। प्लस थर्ड वाला जो आपके पास गामा का स्क्वायर इंटू सी स्क्वायर, उसके साथ आपको ए स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर मिलेगा और बी स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर मिलेगा। इसका मतलब ये एलसीएम लेने के बाद आपके पास जी नीचे तीनों के तीनों आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ए स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर आ जाएगा, आपको यहाँ पर बी स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर आ जाएगा और प्लस आपको सी स्क्वायर प्लस लैम्डा का स्क्वायर is equal to one. तो ये पूरे का पूरा आपका जब वन की तरफ जाएगा, है ना, वन की तरफ जाएगा तो ऊपर देखो फिर क्या बनेगा, जहाँ से मैं इसको छोड़ने वाला हूँ आपके लिए। अरे जब आप इसका यहाँ से स्क्वायर खोलेंगे तो यहाँ पर लैम्डा स्क्वायर आ जाएगा, इसका स्क्वायर खोलेंगे लैम्डा स्क्वायर आ जाएगा, इसका स्क्वायर खोलेंगे तो लैम्डा स्क्वायर आ जाएगा और तीनों ब्रैकेट आपस में मल्टीप्लाई हो रही है, तो आपको lambda square into lambda square into lambda square, तो लैम्डा की पावर टोटल सिक्स आपको आराम से देखने को मिल जाएगी। अब ये जो लैम्डा की पावर सिक्स है तो इसका मतलब ये इस लैम्डा की टोटल सिक्स वैल्यू इसको सेटिस्फाई करेगी और जब लैम्डा की सिक्स वैल्यू आपके पास आ जाएगी तो डियर स्टूडेंट आप ऊपर वापस से आएंगे तो ये आपके पास मेन था जहां से आप x one y one z one निकाल रहे थे फुट ऑफ परपेंडिकुलर, वो आपके पास लैम्डा के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, वो आपके पास लैम्डा, तो लैम्डा की टोटल छह वैल्यूज आएंगी। तो आप जब वन बाय वन पहली वैल्यू पुट करेंगे तो पहला सेट आ जाएगा x one y one z one का, दूसरी वैल्यू पुट करेंगे तो दूसरा सेट आ जाएगा, तीसरी वैल्यू पुट करेंगे तीसरा सेट आ जाएगा। तो ऐसे आपके पास टोटल सिक्स फुट ऑफ परपेंडिकुलर आपके पास आ जाएंगे। इसका मतलब गिवन पॉइंट से आपके सिक्स फुट ऑफ परपेंडिकुलर है, तो इसका मतलब गिवन पॉइंट से आप सिक्स नॉर्मल ड्रॉ कर सकते हैं टू the given ellipsoid. जी आपका आज का बहुत ही बेहतरीन मैंने यहाँ पर आर्टिकल आपको देने की कोशिश कर रखी है। एक बार बुक के अंदर जाएंगे आप, देखो यहाँ पर सब कुछ सेम ही है। ये पॉइंट ellipsoid के ऊपर लाइक करा था, इन्होंने पुट करवा दिया, यहाँ सब कुछ मैंने आपको कटिंग कुटिंग करवा कर दिखा रखा है, ये सब कुछ यहाँ तक सेम टू सेम हो गया। तो which is an equation of the six degree lambda है, गिविंग सिक्स वैल्यू ऑफ lambda आपके पास आ जाएंगी। तो जब से आप सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारे पास यहाँ से सिक्स वैल्यूज यहाँ से आ जाएंगी, तो काम खत्म। तो जो तीन आर्टिकल मैंने आपको करवा रखे हैं, न्यू टॉपिक हमने स्टार्ट कर रखा है जी, क्लैरिटी हो चुकी है तो आप बताना। इसके जो नेक्स्ट वाली रही एग्जांपल आएगी, जैसे ये वाली एग्जांपल कुछ आपको ऐसे मिल जाएगी, इसके तीन टोटल बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स है, तीनों के तीनों सेम है और डिफरेंट है, हल्की हल्की डिफरेंस है। तो हमारा जो नेक्स्ट वाला पार्ट होगा ये बहुत ही बेहतरीन होगा, बहुत ही बढ़िया वाली एग्जांपल, बहुत ही बढ़िया वे से हम करने वाले हैं, तो उसको मिस मत करना। नेक्स्ट पार्ट के अंदर वो तीन एग्जांपल हम यहाँ पर करेंगे। तो टारगेट बता दिया, आपने इस वीडियो को देखने के बाद यार एक बार डेफिनेशन को माइंड के अंदर आंखें बंद करके रिवाइज करना होता है आपको, ठीक है। चीज़ों को समझ लो कैसे समझना है, और फिर जब खुद से करने की कोशिश करेंगे तो यार क्रैम करके मत करना, चीज़ों को समझ कर बैक लिंक जनरेट करके की पॉइंट को मार्क करके, तो उन चीज़ों को आप हल्का फुल्का एक दूसरे से जोड़ते हुए उस पूरी चीज़ को आप आगे लेकर जाएंगे। जैसे मैंने आपको बीच बीच में बताया था यार जो प्रीवियस नॉलेज से ऐसा हो सकता है, जहाँ से ये हमने करा था वहाँ से वो करा था, वो सारे लिंक जैसे आप जोड़ देंगे तो आपके सामने पूरे का पूरा आर्टिकल बन जाएगा। तो आज के इस लेक्चर के अंदर इतना करते हैं। लेक्चर आपको ब-, बढ़िया लगा, आपको वाकई में कोई इसका फायदा हुआ, आपको बेनिफिट हुआ, तो राजी प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप जाकर एक प्यारा सा एक रिस्पेक्टफुल मैसेज जहां पर कन्वे कर सकते हैं यार, और बच्चों को मोटिवेशन मिलती है आपके कमेंट रीड करके। वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। यदि आपको वाकई में कुछ यार मतलब लग रहा कि हमारे लिए रिस्पेक्ट है कि यार सर आप करवा रहे हो, हमें बेनिफिट रहो, तो यार आप भी हमें थोड़ी सी हेल्प कर देना चैनल को ग्रो करने के लिए। देखो सिर्फ हमारी जो ऑडियंस आप हो, जो लाइक आप हमारे आप, आ, फैमिली मेम्बर्स अभी कह सकते हैं, या फिर आपके लिए हम करें काम, तो यार आप लोग ही हमारी ताकत हो, आप लोग ही हमारी स्ट्रेंथ हो। यदि आप हमें हमारे साथ हो तो यार कोई हमें बीट नहीं कर सकता और हम बहुत आगे जा सकते हैं और आने वाले समय के अंदर बहुत सारे बच्चे यहाँ से फ्री में पढ़ सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें मोटिवेशन चाहिए होती है। मोटिवेशन कहाँ से मिलती है? जब सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, जब आप, आ, लाइक कमेंट्स आते हैं या फिर लाइक्स होते हैं। तो बस इतना काम आपने करना, बाकी पैसे की कोई फिक्र मत करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलते हैं। एक टेक केयर, तब तक खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहें। सिंपल सा फंडा होना चाहिए लाइफ का। टेक केयर जी।